जय श्री गणेश जी, हर हर महादेव। मैं हूँ आचार्य संध्या सक्सेना, Maa Laxmi Jyotish आध्यात्मिक संस्थान की तरफ से आप सभी का स्वागत करती हूँ। The secret of Shiv Shakti Tantra Mantra Astro Sandhya Saxena मेरे तीन चैनल हैं। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबा दीजिएगा। हमेशा खुश रहिए, खुश रहिए और सिर्फ खुश रहिए। भगवान श्री गणपति महाराज से प्रार्थना करती हूँ खुशियाँ फैलाए आपके अंदर, आपके परिवार में, आपके परिचितों में, आपकी सुख समृद्धि को बढ़ाने का कारण बनूं मैं और मेरे गणेश जी, ऐसी प्रार्थना करती हूँ। सभी बड़ों को प्रणाम, छोटों को प्यार, और जो मेरे हम उनको भी बहुत बहुत प्यार और आशीर्वाद, और प्रार्थना करती हूँ कि आप सब बहुत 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 खुश रहें, हमेशा खुश रहें और सिर्फ खुश रहें। तो जिसकी जो भी जायज़ इच्छा है वो पूरी करे भगवान श्री गणपति महाराज। कुछ भी काम करते हो तो गणेश जी का नाम लो। रात को सोने से पहले एक बार गणेश चालीसा पढ़िए और सुबह उठते ही एक बार गणेश चालीसा पढ़ेंगे तो मेरे गन्नू देवता <laughs> आप पे हमेशा कृपा बनाए रखेंगे। और हफ्ते में एक बार थोड़ी सी मिठाई बाबा को चढ़ा दिया करो मेरे गणेश जी को, तो काम जरूर बनेगा। आज मैं आपको एक बहुत अच्छा उपाय बता रही हूँ, वो है शराब का। शराब के कुछ उपाय बताने जा रही हूँ। शराब के भी उपाय होते हैं और शराब के उपाय बड़ी तेज़ी से आपकी मन्नतों को पूरा करते हैं, चाहे वो काली माँ हो, चाहे वो भैरव बाबा हो, चाहे वो नदी हो, दरिया हो। कुछ ऐसे खास उपाय बताऊंगी और आप सबसे यही गुजारिश करूंगी कि मुस्कुराते रहो, हंसते रहो, हमेशा खुशहाल रहो। तो प्रयोग स्टार्ट करते हैं आज का। तो आज मैं आपको एक शराब के कुछ उपाय बताने जा रही हूँ। तो यदि आपकी कोई खास मनोकामना है तो उसी में आपको ये प्रयोग करना है। मनोकामना पूर्ति के लिए शराब के प्रयोग हैं और बहुत सारे तीन चार प्रयोग बताऊंगी। <clears throat> तो हम पहले स्टार्ट करते हैं। ये प्रयोग मैंने एक फिल्म प्रोड्यूसर को कराया था। वो फिल्मों के प्रोडक्शन करते थे और पिछले कुछ समय वो पहले परेशान हो गए थे। उनकी आर्थिक स्थिति बहुत ख़राब हो गई थी। लॉकडाउन से पहले ही वो बहुत परेशान थे, फिर तो लॉकडाउन लग गया। तो उन्होंने मुझे इससे मदद मांगी और उन्होंने मुझे बोला, साउथ के फिल्म, साउथ की फिल्मों में प्रोडक्शन करते हैं वो। उन्होंने मेरे से बोला कि वो मेरे कुछ वीडियोस उन्होंने देखे और उनको अच्छा लगा और उनको मेरा ना किसी सिंगर ने मेरे वीडियोस देखता होगा, कोई सिंगर, उसने मेरे नंबर, मेरा मतलब वो जो था उनको रिकमेंड किया था। उससे पहले बहुत सारे लोगों जो ये जो होते हैं फिल्म स्टार्स होते हैं, टीवी स्टार्स होते हैं, यहाँ तक कि एक मिसेस इंडिया, उनका भी मेरे पास फ़ोन आ चुका है। सर्विसेज सभी लेते हैं, ठीक है, <laughs> सभी की ज़िंदगी में दुख तकलीफ़ आती रहती हैं। तो उन्होंने मुझसे बात की और उन्होंने मुझसे कहा कि प्रॉब्लम आ रही है, तो उनको ये प्रयोग करवाया था और उन्होंने ये प्रयोग किया था। और इसका फ़ायदा उनको ये हुआ कि किसी ख़ास हीरो को लेकर वो अपनी फ़िल्म को बनाना चाह रहे थे, उसमें उनको बहुत हेल्प मिली और उसके बाद उन्होंने मेरे को thank you so much किया और एक गिफ्ट के रूप में कुछ मेरे अकाउंट में डाला भी था कि आप इसको चाहे अपने लिए कुछ ले लीजिए, चाहे आप इसको मंदिर में सर्विस में दीजिए, चाहे इसका दान कर दीजिए, आपको जो अच्छा लगे, जो भी उनको प्रॉफिट हुआ था उसमें से उन्होंने मुझे कुछ दिया था। तो आज मैं आपको बताने जा रही हूँ एक कुछ खास ऐसा ही उपाय जो कि शराब से संबंधित है। शराब जो है, पीने के लिए नहीं बोल रही हूँ, अक्सर लोग शराब बहुत पीते हैं। <laughs> मर्द या तो मैंने लड़कियाँ भी सुनी है, <laughs> लड़कियों से याद आया, बेंगलोर में मैंने एक लड़की को एक उपाय करवाया था। <laughs> तो उनको मैंने महादेव की एक पूजा दी थी और कहा था कि आप इस पूजा को करा करो, आपको फल देगी और आपका काम अवश्य पूरा होगा। <laughs> एक दिन मैं अपना उसका मैसेज आया और मैं मैसेज पढ़ रही थी तो एकदम से उसके मैसेज पे नज़र पड़ी। तो मैंने उसको कॉल किया, मैंने कहा क्या हुआ आप बताओ। <laughs> तो कहती है कि आज बड़ा डिप्रेशन हो रहा है। मैंने कहा ओ, तो मैंने कहा कोई बात नहीं, आप पूजा करो, अच्छा होगा, सब ठीक होगा। कह रही ये नहीं पूछना है, आज क्या मैं टल्ली हो सकती हूँ? <laughs> तो मैंने कहा ये क्या है? <laughs> उसने ऐसी वर्ड यूज़ किया था कि आज मैं टल्ली हो सकती हूँ। मैंने कहा मैं समझी नहीं। <laughs> तो कह रही मैडम आज बुरा मत मानने का, लेकिन आज जो है थोड़ी सी मैं वाइन पीने की सोच रही हूँ। तो मैंने कहा आप पीती हैं? तो कहती है हाँ, कभी कभी डिप्रेशन होता है तो मैं पीती हूँ। तो मैंने कहा कोई बात नहीं, फिर पी लो। <laughs> तो उसमें मैं क्या कर सकती हूँ? मैंने कहा शराब पीना अच्छी बात नहीं होती है। तो कह रही नहीं, थोड़ा सा पीऊँगी तो थोड़ा अच्छा लगेगा। <laughs> मैंने कहा मैं आपसे शराब पीने के लिए नहीं कहूँगी, लेकिन अगर आप पीती हो <laughs> तो मैं इसमें क्या कर सकती हूँ, पर मत पीजिए, दारू पीना अच्छी बात नहीं है। और दारू के कुछ प्रयोग बताऊंगी और दारू छुड़ाने का भी प्रयोग बताऊंगी। इसमें दोनों चीज़ें, मन्नत भी पूरी होगी और <laughs> दारू छूटेगी भी। तो सबसे पहले हम दारू छुटाते हैं। यदि आपके घर में कोई दारू पीने लगा है और आप उसके दारू पीने से बहुत ज़्यादा दुखी आ गए हैं <laughs> तो क्या करना है, और अगर आपकी कोई खास मन्नत है जिसको आप पूरा करना चाहते हैं और आपकी बहुत टाइम से वो मन्नत पूरी नहीं हो रही, जैसे कि मैंने प्रोड्यूसर की आपको कथा सुनाई, तो दारू से मन्नत कैसे पूरी होगी, दोनों ही चीज़ बताऊंगी। तो सबसे पहले हम मन्नत की बात करते हैं, फिर दारू छुड़ाने की बात करते हैं। चलो पहले दारू छुड़ाते हैं। तो अगर आपके घर में कोई व्यक्ति लगातार दारू पीता है, शराब पीता है या व्यसन करता है, गुटखा, पान, सुपारी, तंबाकू कुछ भी खाता है और आप उसकी इस आदत से बहुत परेशान आ गए कि काश इसकी आदत छूट जाए, तो आपको कुछ नहीं करना है। सात शनिवार तक जिस ब्रांड की वो दारू पीता है, चाहे वो पौआ पीता हो, चाहे वो देसी पीता हो, चाहे वो विदेशी पीता हो, जो भी दारू वो पीता है उस दारू को की एक बॉटल लेनी है और सात शनिवार तक आपको किसी भी बहते हुए नदी, तालाब, झरने, पोखर में आपको उस व्यक्ति का नाम लेकर उसको छोड़ना है, थोड़ा सा छोड़ देना है और कहना है, अपने पितरों से प्रार्थना करनी है कि हे पितृदेव, हे कुल देवी देवता, हे तैंतीस कोटि देवी देवता, हे नवग्रह, हे समस्त नक्षत्र ब्रह्मांड, मैं आपसे प्रार्थना करता हूँ, मेरा नाम अमुक है, मेरे पिता या पति का नाम अमुक है। मैं चाहता हूँ या चाहती हूँ कि अमुक व्यक्ति जो कि मेरा भाई है, प्रेमी है, दोस्त है, पति है, पत्नी है, जो भी है, उसके अंदर जो शराब पीने की इच्छा होती है उसे पूर्ण रूप से ख़त्म कीजिए और उसकी शराब पूरी तरह से छुट जाए, ऐसी मैं प्रार्थना करता हूँ या करती हूँ। ऐसा करके आपको शराब वहाँ पे थोड़ी सी डाल आनी है, पूरी भी चढ़ा सकते हो। अगर आप छोटा पौवा लोगे, छोटा वाला एक आता ना, एक ढाई सौ ग्राम का, मुझे इसलिए पता है क्योंकि हम काली मंदिर में चढ़ाते हैं, पहले बहुत चढ़ाते थे, अभी तो आजकल कम कर दी है, लेकिन काली माँ के मंदिर में हम लोग चढ़ाते थे किसी खास मन्नत पूरी होने पे या किसी की मन्नत जब लगाने जाते थे। एक पौवा चढ़ा दें उसी ब्रांड का और सात शनिवार तक आप कीजिए, उस व्यक्ति की शराब अपने आप छूट जाएगी। तो ये तो उपाय था प्रयोग नंबर वन। अब आते हैं आप मन्नत पूरी करने के लिए। तो भगवान भैरव का मंदिर आपको ढूंढना है, आपके नियर बाय एरिया में कौन सा भगवान भैरव का मंदिर है। जो शराब आपको पसंद है, जो शराब आपको पसंद हो, और अगर आप शराब नहीं पीते हैं तो अच्छे ब्रांड की शराब को आपको लेना है और एक पौवा, एक ही पौवा लीजिए, ढाई सौ ग्राम की जो बोतल आती है। आपकी जो भी मनोकामना है उसको बोलते हुए आपको शनिवार को, सॉरी रविवार को, रविवार को आपको भगवान भैरव के मंदिर में जाना है और वो जाके शराब की बोतल चढ़ानी है और उसको खोल के, उसकी डांट खोल के किसी ग्लास में, थर्माकोल में या दोने में, उसमें डाल के वो भगवान भैरव को आपको अर्पित करनी है। और भगवान भैरव से, जैसे मैंने अभी संकल्प लिया ना, मेरा नाम अमुक है, मेरे पिता का नाम अमुक है या पति का नाम अमुक है, मेरी अमुक कामना है उसको पूरा कीजिए, तब आपको भगवान को वो शराब चढ़ानी है और वहाँ पे बैठ के थोड़ा भगवान का ध्यान करना है। ये दोनों ही प्रयोग जो हैं, एक मनोकामना को पूर्ण करने के लिए है और एक शराब को छुड़वाने के लिए है। दोनों ही मनोकामना आपको इसी तरीके से बोलनी है। तो जो भी आपके मन की इच्छा है वो पूरी होगी। जब तक आपकी कामना पूरी नहीं होती है तब तक आपको ये शराब का भोग लगाना है। हर संडे का लगाना है या बुधवार को लगाएंगे, क्योंकि बुधवार और संडे का दिन ही भगवान भैरव का होता है। साथ में आपको कुत्ते की सेवा करनी होगी, कुत्ते को रोटी डालते रहेंगे, ये आप कर लीजिए। लेकिन कुत्ते को अगर आप दूध में जलेबी डाल के या मिर्ची डाल के खिलाते हैं तो बहुत अच्छा होता है कच्चे दूध में। तो ये प्रयोग आप कर लीजिए शराब का, और शराब छुड़वानी हो तो भी प्रयोग बता दिया। इसके अलावा भगवान शनिदेव के मंदिर में जाकर भी अगर आप किसी की शराब को छुड़वाने के लिए सात शनिवार जाकर प्रार्थना करते हैं तो आपकी मन्नत जरूर पूरी होती है। वहाँ पे जाके आपको सात शनिवार तक भगवान से प्रार्थना करनी होती है और वहाँ पर प्रार्थना में आपको ये बोलना है कि प्रभु अमुक व्यक्ति शराब पीने लगा है, उसकी शराब छुड़वा दीजिए। सात शनिवार जाइए, आपका काम वहाँ पे भी पूरा होगा। तो ये तीन प्रयोग मैंने आपको बताए हैं। मेरा नाम आचार्य संध्या सक्सेना है, Maa Laxmi Jyotish आध्यात्मिक संस्थान से हूँ और आप लोग हमेशा खुश रहिए, संपन्न रहें। अगर आपको मुझसे कांटेक्ट करना है और Astro Sandhya Saxena पे <clears throat> आप मुझे मेरी वेबसाइट पे जा सकते हैं। Eight one two six four seven six three double nine, नब्बे सत्ताईस आठ सौ बाईस आठ सौ चालीस मेरा नंबर है। तो आज के लिए इतना ही। आप सभी का दिन शुभ हो, परमात्मा से यही प्रार्थना करती हूँ। धन्यवाद।